दून दुमाग गुडी में तनाव किस्ति थी बार से प्रभावित 24 परिवारों को पुनर्वास नहीं होने दिया गया आखिर कौन है जिम्मिवार आज सुबर तिन्सुकिया जिले के कौर्दोई गुडी के बार से प्रभावित 24 परिवारों को पुनर्वास के उद्देश से दुमदुमा थाना के अंतरगत के टंगानी हुझान गाव में रूपक गत नामक व्यक्ति के कबजे वाली 24 बीघा जमीन प्रशासन द्वारा आव आवंटन प्राप्त करने वाले 24 परिवार आवंटिक भूमी पर आज मकान बनाने जा रहे थे तभी 200 से अधिक स्थानिय लोग लाठी और अन्य हथियारों के साथ घटनास्थल पर पहुँचे और पीरिक परिवारों के सदस्यों पर हमला करने पर उतारू हो गए इसी बीच फिलो बारी कुलिस ने मौके पर पहुँच कर स्तिथी को काबू में किया पीरितों ने आरोप लगाया कि हमले के लिए सरकारी जमीन से बेदखर किये गए रूपक गत्ता ने उकसाया था मौके यह दो ने समझाया तो अमा अल्सक मौके शली सबसेया से था आ多 हो मने तोस्तिया थैटे क्समाई ने को था ना नय खता मकोट्ष आय उत्यूल 스हालój कोच मैसी कह तो इधर रूपक दत का कहना है कि इस जमींग पर किसी भी तरह के निर्मान नहूने का स्टे वोडर न्यायाले द्वारा जारी किया गया है अब सवाल यह है कि प्रशासन द्वारा कोर्ट के स्टे वोडर की बावर नहूने का स्टे वोडर नहूने का स्टे वोडर नहूं परिवारों को जमीन पर मकान बनाने की इजाजत क्यों कर दी गई जिला उपायक्तों महूदयों और मन्तु विधायक अरु हकलों अरु इतिया कठातु खल जेकी आपनालों के निश्यों देखीजे इति मुध्ये सोभिष्टा पुरियालों अपना डुम्दुमा जीतु तरोनी तात जर रुट्ट उपाधी जिजान मने व्योग्ती बेद खली कोई ठका भूमी खिनी इति मुध्ये सोभिष्टा पुरिय पुरियाल बिलाको लोगत एक हंघात सिस्ती कोड़ा विवस्ता खिनी तेयों कोड़ी बलगुई से कुटके ए विखोई तो आसलों ते सहर कारे तरोन्तों कोड़ी तेखे तो उसी विवस्ता गर्वन कोड़ी बलागे प्रसन्न जीत गोश पीक नीज दूम दूमा